सत लोग धाम टीवी को सब्सक्राइब जिरू करें वक्ति साथ नाई करती थी यह यह परमपरागत जैसे पूजा हैं जैसे गाउ में इनकी मानता थी वो करते थे और 16 संवार का कभी बर्थ कर लिया कभी करवा चोट का बत रख लिया कभी जन्वस्ट में कर लिया बस यह थोड़ी बहुत बगती करते थे तो फिर आप संद्रामपाल जी माराशी सरण में कैसे आई मेरी बेहन को बहुत प्रोबलम थी उनको मतलब ये ओपरे प्राय की बहुत ज़्यादा सिकाया थी उनके बच्चों को भी होने लगी तो उन्होंने मेरी मम्मी से बोला कि मम्मी आप तो बच्चों को भी बहुत ज़्यादा प्रोबलम होने लगी आप मैं क्या करूं मेरे मैं ने बोला हमारे गुरुजी संत्रामपाल जिमाराज से नाम देक्षे लेगी अर्ट सब प्रोब्लम दूर हो जाएंगी यूर्य बैन ने ग्यान समझा और संत्रामपाल नसे में रहना कोई काम नहीं करना उनकी घर में इतनी प्रोब्लम थी कि पच्चों की फीज बरने तक के पैसे नहीं थे उनके पास और वो इतनी पूजा पाठ करती थी इतनी पूजा पाठ नो-nो दिन बूखे रह के नवरात रेकरने साल में दो बार और मितलब यहां गंगा तो मेरी मम्मी के समझाने के बाद वो संत्रामपाल जी माराज से उन्होंने उपदेश लिया करोथे में जाके तो उसके बाद उनको दिरे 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 इतने लाब होने लगे मेरी बहन को बच्चों को जो उपरे की सिकायत थी वो उनकी दूर हो गई और उसके बाद प्रमात्मा ने इतने लाब दिये उन्होंने मेरे को ग्यान समझाया भेन ने के तू भी संत्रामपल जी माराज की सरण में आजा और ये सच्चे संत पिर्थ्वीपा आये हुए हैं और ये सच्ची वक्ति देते हैं इनसे बहुत लाब होता है तो उन्होंने मे संत्रामपल जी माराज से नाम दिक्षा लेने के बाद क्या आपको भी लाब पराप्त हुए जैसे हम मेरे एरफोर्स में लोकरी करते थी तो जैसे पूर्णा नासिक में ऐसी ऐसा मोसम था कि वहां से मुझे मोसम सूट नहीं हुआ तो वहां से मेरे को ये अस्तमे की प्लम रही कि मैं बहुत ज्यादा दुख्य हो गई कई डोक्रों से दवाई ली इलाज कराया पर कोई आराम नहीं हुआ तो जैसे ही मैंने संत्रामपल जी माराज से उपदेश लिया दस-पंदरा दिन के अंदर मुझे यह नहीं पता मेरी बिमारी कहां चली गई उसके संदे के वापिस ले जाते हैं तो मुझे बहुत दुख होता है कि गुरुजी चले गए और मुझे आशिरवाद नहीं मिला उसके बाद गुरुजी दुबार वापिस आते हैं और कहते हैं बेटी तरे को आशिरवाद नहीं मिला ला तरे को आशिरवाद देता हूं तो गु संत्रामपाल जी माराज जी उपदेश लिया हमने नजबगड में एक प्लोट लिया चार लाख रुपे का तो उसको हमने सेल किया तो 35 लाख का वो प्लोट हमने बेचा परमातमान इतनी दया करी उसमें 31 लाख रुपे हमें प्रोफिट हुआ उसके बाद लाब तो इतने थोड़ी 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 थे फिर मैं अमने एजबेंड को कहने लगी कि आप तो मुझे डोक्टर के पास जाना ही पड़ेगा तो ऐसे मैं आम को गुर्जियों से प्राथना की गुरूजी आप ही ठीक कर सकते हो आप इतने बड़े डोक्टर हो इतनी बड़ी- तो मेरे एस्वेंट बोले आपको तो ओस्पिटल चलना था तो मैं बोली नहीं मुझे आराम है दो तिन दिन में सर मेरे को इतना आराम मिल गया मुझे नहीं पता वह मेरी बिमारी कहां चली गए उसके बाद मुझे पत्री की प्रोब्लम होई दो जर्ब सोला में तो अल्ट अल्टर साउंट कराया अल्टर साउंट में पत्री पिसाप किनाली में पत्री आई दो दो डोक्टर बोले इलाज कराना पड़ेगा आपको काफी दवाई खानी पड़ेंगी तो मैं सर मैंने संत्रामपल जी माहराज जिसे नाम उद्विस लेने के बाद यह सोच लिया कि द नहीं पता तो सर इतने लाव हुए हैं परमात्मा की दया से हम गिना नहीं सकते और जैसे मैंने नाम उद्विस लिया उसके च्यार महिने बाद ही जैसे मेरे को सत्नाम गुर्जी देने जा रहे थे तो बहगत जीयों को बोला चोटे बच्चे हैं अपने अस्मेंट को बोला जी माराज जहां मुझे दूसरा मंतर सत्नाम का दे रहे हैं तो मेरे अस्मेंट दूसरी लाइन में पहले नाम के लिए लाइन में लगे हैं तो मुझे बहुत खुशी हुई कि परमात्मा ने अस्मेंट को भी यहां से जोड दिया और हमारे परिवार में खुशिया ही पहने के बाद तो सर उसके पैर ऐसे हो जाया करते बिलकुल लाल लाल जैसे खून तपकेगा कई काफी सारी दवाई दिलाने के बाद कोई आराम नी होता था उसको तो एक दिन सच्छंग में गए हुए थे संत्रामपाल जी माराजा शिरवात देने आए तो मैंने उनसे प्रा प्रास आगे गए गुरुजी फिर आए बेटा लड़की को बोले लड़की तु गुडिया टीवी बहुत देखती है टीवी नहीं देखना आगे से तो गुरुजी ऐसे कहे क्या शिरवात देके चले गए उस दिन दो चार दिन के बाद सर वो बिमारी कहां चली गई हमें न डिकत नहीं है सर मेरे जीजा जीजी इतना नसा करते थे ना सुबह से शाम तक दारू पीना और प्रेप्राय के सिकायत उनके मेरी घवन की घर में बहुत ज़्यादा दिकत थी उसके बाद वो मेरी भेन गुरुजी ओसे प्राथना करती रहती जी ऐसे दुखी करते हैं अच्छी आत्मा है वो जैसे बार की जो उप्राप्राया उसको बहुत दुखी कर रखा है वो आएगी प्रमात्मा की आत्मा है सरण में आएगी जरूर आएगी तो उसके मेरी भेन ने जब गुरुजी से नाम उद्देश लिया उसके पूरे डेड़ साल के बाद मेरे जीजा तो उनको गाडी में भी नी विठानों और परमात्मा ने उनके घर में इतनी रजा करी मेरी भेन को इतने लाभ वे परमात्मा अगदा से असा था कि भीस भरने के-लिए बच्यों के लिए पैसे नहीं थे कई बार मैंने भी अनके फैल्पकी-थोड़ी वह जितनी हम श्योंस सकते हैं जो कोई डोक्टर कैंसर को ठीक नहीं कर सकता संत्रामपाल जी महाराज अपने आशिरवाद से उनको ठीक कर सकते हुए ऐसे मंतर देते हैं उनके मंतरों में इतनी सकती है कि वो कितनी भी बिमारी हमारे संत्रामपाल जी महाराज सत्संग में बोलते हैं कि कैंसर का कैंस उसके बाद मेरी भेन का बड़ा लड़का उसको नोकरी मिली वहां बैंगलोर में नोकरी करने लगा उसके थोड़े दिन बाद वो उस्टेलिया कंपनी ने ऊस्टेलिया बेज दिया आज वो लड़का ऊस्टेलिया में इतनी बड़ी पोस्ट पे है बहू भी ऊस्टेलिया में है चोटे लड़के को सर या बैंगलोर में एमाजोन कंपनी में नोकरी करता है मैनेजर 65 लाग उसका पैकेज है परमातमा न इतनी दया कर दी उनके घर में आज वो परमातमा कितने गुन काते हैं ऐसी हमें कहीं से कितना कुछ भी लाब नहीं हुआ परमातमा की सरण संत्रामप पाल जी माराज से नाम दिक्षा लेने के बाद आपको लाभी लाभ मिले तो जो दर्सक आज आपको देख रहा है खास करके जो महिला है जो दुखी है उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगी जिए उनसे यही प्राथना करना चाहूंगी मैं कि इस दर्थी पर संत्राम पाल जी माराज कबिर साहिब के रूप में आये हुए हैं और सभी दुखी आत्माओं को अपनी सरण में लेके उनका दुख दूर करते हैं जो भी भगत आज मुझे देख रहे हैं मेरे जान पैचान वाले यार इस्तेदार कोई भी मैं उनसे आजोड के प्राथना करना कि एक बार उनके ज्यान को सुनें समझें देखें बेसक आप उनसे नाम उद्देश ना लें पर उनके ज्यान को एक बार समझ के देखो प्रूप के साथ हमारे संत्रामपाल जी माराज एक बात समझाने के लिए छेचे प्रूप देते हैं प्रूप के साथ ज्यान दे रहे ह और मैं तो सब इसे यही प्रात्ना करना चाहूंगी कि एक बार संत्रामपाल जी माराज की सरण में आने से पहले पहले उनका ज्यान समझो उनकी पुस्त के पड़ो कई चैनलों पे उनके सच्छंग आते हैं सच्छंग सुनो संत्रामपाल जी माराज से ज्यान दिक्षा उप्देश लेने के लिए जैसे कई चैनलों पे निचे पट्टी चलती है उस पे नंबर लिके हुए होते हैं उस पे आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं और वहां से किसी भी नाम के इंदर का पता पूच सकते हैं नाव उब्देश लेका अपना कल्यान करवाई दन्यवाजी